हमारे साथ हैं देवी हैलिया विश्विध्याले की कुलपती नरेन धाकर साब एक लंबा वक्फा हुआ है जब इंदौर को इंदौर का ही व्यक्ति कुलपती के रूप में मिल पाया है इंदौर ने लगातार धारा बावन को थोपा जाना और उसके वाद ऐसे कुलपतीयों का आगमन देखा है इनका इंदौर की जमीन से रिष्टा नहीं था कोशिश है उन्होंने भी की लेकिन लगातार वो देवी हैल्या विश्विध्याले जिसका सितारा शिक्षा जगत में लगातार चमकता था उसमें कुछ ने कुछ कम्या रही है धाकर साब के आने से लोगों में बहुत उमीद है और उनने इस चुनोती को सीधे सीधे उसका सामना करना शूरू भी कर दि हिए सात सो परिक्षा होती है तु कि यहां परिश रिजल्ट आना एक बढ़ी बात है और हमने उसको ट्रेकिंझ के लिए ऑनलाइऑ शिस्टम बना दिया है जिससे हम आशा है कि हम डेल महा में और नेनां परिच्छा करा लगे यानना तीन महा में चुछ को जा रही है खूर नहीं कॉलेज में जाने से रिजल्ट जादू से नहीं आ सकता है, इसलिए मेरा सबसे निवदन है कि बच्चों को कॉलेज में भेज़ें, बच्चे क्लास में रेगुलर पढ़ेंगे, तो निश्चे तुरुप से उनका विजल सुदे रगा, यह हमारा प्रयाद से, एक को देखा है करीब से, दूसरी शेक्षणिक वरिष्पदों की भूमिकाएं भी आपने निभाई है, तो आपको क्या लगता है कि इससे क्या बड़ा फरक पड़े है? सरभार से वक्ति आता था, वो इस विश्विध्याले को स्टेपिंग स्थोन याने एक सिरी के समान मानता था, और सिरी के समान से उचला जाता था, पर क्योंकि मुझे लोकल रहना है, यहां मैं जबाब देऊ हूँ हर वक्ति के लिए, इसलिए मेरी प्रात्मिक्ता यह है कि कि विश्विध्याले को रिगुलर कर दूं, और मुझे आशा ही नहीं पुरा विश्वास है कि हम इस कारे को तीन महा के अंदर कर पाएंगे, और दो हमने नए काम ओर चालू कर दिये हैं, एक तो जो यहां जो शोध होता है, शोध जो भी वक्ति करता है, उसको अपनी जान कि अपना को रिसर्च हो रही है, और जनहीत में कैसे उप्योगी है, एक और काम हमने जो नया शुरू किया है, वो मंतली एक अंदर रास्टी यह रास्टी ख्याती प्राफ व्यक्ति के व्याख्यान कराने का है, जिससे इंदोर की जनता भी उससे लाभानित हो सके, प्रोग आप इसको ज्यादा ज्यादा प्रचारित करें जिससे अधिक लोगों को अलग-अलग विश्मा पे जानकारे मिल सकेगी अब वक्त कम हुआ है लेकिन बहुत सारी चुनौतिया है धाकर साथ के सामने अब उम्मीद करते हैं कि देविया हिल्या विश्विध्याले की शेक्षनिक, साहितिक और स्वांस्टिक शेत्र में जो धमक रही है जो धाक रही है वो लगातार कायम रहेगी और ये नई उचाई युको चुएगा इस शुप काम ना किसा है धन्यवाद